गुरु नानक, धन Baba Deep Singh Ji महाराज, गुरुमत शहीद बाबा दीप सिंह जी। गुरु गोबिंद सिंह जी के मुख से जब Baba Deep Singh Ji ने यह अमृत वचन सुने तो आप जी ने एक फैसला किया कि जितना समय गुरु जी ने श्वास बख्शिश किए हैं, यह सारे श्वास गुरु जी की सेवा में खर्च किए जाए। गुरु की सेवा में गुरु शब्द द्वारा भवसागर पार किया जाए। गुरु सिख बनकर गुरुमती कार्य की संपूर्णता में योगदान डाला जाए। गुरु जी की शरण में बैठे Baba Deep Singh Ji दृढ़ निश्चय से इस खुशी का एक एक पल संभाल रहे हैं। दसवें पातशाह द्वारा जीवन मकसद को समझने हेतु यह जो सात सागर की रचना हुई है, इस पवित्र कार्य के कारण संगत को एक खास ज्ञान बख्शिश हुआ है कि इस भवसागर के सफ़र में सुख प्राप्त के लिए पूर्ण गुरु की शरण में सोए को दान करना है। अगर सिख इस बख्शिश को धारण करता है तो गुरु का धर्म श्वासों के होते हुए सिख को मरना सिखाने है और जीवित करना है। जिन गुरु सिखों ने इस बख्शिश को प्राप्त किया है, उन गुरु सिखों का फुरमान है, मरने ते जगत डरे जीवी लोड सब कोई, गुरु प्रसाद जीवत मरे हुक्मे बुझे सोई। नानक ऐसी मरनी जो मरे ता सद जीवन होई। पवित्र समागम की समाप्ति के आखिरी दिन पर जब गुरु गोबिंद सिंह जी संगत के सन्मुख हुए हैं तो गुरु जी के मुख पर रूहानी प्रकाश, <clears throat> हीरो से जड़ित नीला चोला, मोतियों से जड़ी दस्तार और कलगी के दर्शन करके सिख संगत वाह वाह कर उठी है। हाथ में सूर्य के प्रकाश से तेज नंगी सीरी साहिब का दर्शन करवाते हुए गुरु जी ने संगत के लिए एक फुरमान जारी किया है। इस कौतुक में जब मन भव सागर पार करते समय काल की फौज से मुकाबला करता हुआ सच्चे दर पर निरंकार के चरणों में अपना शीश भेंट करता है, मरना कबूल करता है, तो इस शूरवीर के बदले में निर्गुण अपने हाथों से शहीद मन को चौड़े पद में अमृत पान करवाकर जीवित करता है। अदृश्य में यह सब किस तरह होता है, इस कौतुक को दृश्य में सिख संगत के सामने दर्शाया जाएगा। <clears throat> जो ब्रह्मंडे सोई पीड़े। इन अमृत शब्द के मुताबिक अदृश्य में मन सच से मिलाप खातिर जिन हालतों में से गुजरता है, दृश्य में तन को भी गुरु की शरण प्राप्त करने के लिए इन हालतों में से गुजरना है। गुरु की शरण कबूल करने के लिए शीश को भेंट करना और गुरु की शरण में आए सिख को अमृत पिलाकर फिर से जीवित करना, उस महान बख्शिश में गुरु सिख ने सदैव काल रहित रहना है। यह सारा दृश्य संगत के सामने इस कारण रखा जाएगा ताकि घटनाक्रम को संगत अच्छी तरह समझ सके। पहली वैसाख को गुरु नानक जी द्वारा आरंभ किए हुए खालसा पंथ की जिम्मेदारी सिख संगत को सौंप दी जाएगी ताकि हमारे इस संसार से चले जाने के बाद सिख संगत पंच परवान पंच प्रधान की परंपरा के अधीन निरंकार का संदेश घर घर पहुंचाकर इस काल देश के अंदर खालसा राज स्थापित कर सके। फुरमान निरंकार के द्वार से सिख संगत को हुक्म जारी हुआ है कि जहाँ कहीं भी गुरु नानक के सिख का निवास है, वहाँ तक संदेश पहुँचाया जाए कि वैसाखी वाले दिन एक इलाही कौतुक रचा जा रहा है। इतनी सी विनती कर गुरुजी संगत को फतेह बुलाकर अपने निवास स्थान किले की ओर रवाना हो गई। कुछ समय के लिए भाई मनी सिंह ने संगत को संबोधन करते हुए कहा कि गुरु जी के मुख से उच्चरित हुए इस वचन एक इलाही फुरमान है। वैसाखी वाले दिन हरि अमृत रस पियाया मुआ जीवायो के महा हर अम, हर अमृत रस पियाया मुआ जीविया के महावाक्य अनुसार इस करिश्मे के दर्शन करने संगत को पूरे जोर शोर से आनंदपुर साहिब पहुंचना है। इस वक्त गुरु घर से इजाज़त है कि सिख संगत वापस अपने घरों को जा सकती है। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। धन बाबा दीप सिंह जी महाराज, धन बाबा दीप सिंह जी महाराज।